आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि किस तरह से आप लोग PHP MySQL को एक Ubuntu VPS में इंस्टॉल कर सकते हैं और उसके बाद हम लोग देखेंगे कि किस तरह से MySQL along with PHP एक बहुत ही पावरफुल डेटाबेस हो सकता है आपकी डेली कोडिंग एप्लीकेशंस के लिए। हम लोग सबसे पहले एक Linode बनाएंगे, उसके अंदर हम लोग इंस्टॉल करेंगे phpMyAdmin को और देखेंगे कि किस तरह से phpMyAdmin को यूज़ किया जाता है और किस तरह से डेटा बहुत ही ईजिली इम्पोर्ट, एक्सपोर्ट और ऐड किया जा सकता है phpMyAdmin के अंदर। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में and let's get started. So guys, मैं आ चुका हूँ अपनी कंप्यूटर स्क्रीन के अंदर और सबसे पहला काम जो मैं यहाँ पर करने वाला हूँ वो है मैं लॉगिन करने वाला हूँ अपने Linode अकाउंट में। अगर आप लोगों ने अभी तक Linode अकाउंट नहीं बनाया है तो आप लोग डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक को अगर एक्सेस करते हो तो आप लोगों को hundred dollar sixty day credit मिलता है Linode यूज़ करने के लिए फॉर एब्सोल्युटली फ्री, तो आप उसको ट्राई आउट कर सकते हो। तो अब मैं यहाँ पर क्रिएट पर क्लिक करूँगा, इसके बाद Linode पर क्लिक करूँगा और इसके बाद मैं यहाँ पर Ubuntu 22 सेलेक्ट करूँगा। तो Ubuntu 22.04 LTS, इसके बाद मैं रीजन में मुंबई सेलेक्ट करूंगा क्योंकि वो सबसे पास है। शेयर्ड CPU में Linode सेलेक्ट करूंगा क्योंकि ये सबसे छोटा VPS है जो मैं बना सकता हूँ। इसके बाद मैं स्क्रॉल करूंगा और एक रूट पासवर्ड चुन लूँगा और ये करने के बाद सिंपली मैं क्रिएट Linode पर क्लिक करूंगा और ये करने के बाद मैं वेट करूंगा इस Linode के प्रोविजन होने का, यानी कि अभी रिसोर्सेज वगैरह एलोकेट हो रही हैं मेरे Linode के लिए। और जैसे ये प्रोविज़न हो जाएगा इसके बाद मैं इस Linode में लॉगिन करूँगा। तो मैं रेडी कर लेता हूँ उस चीज़ को भी। तो मैं इसको ज़रा जूम इन कर लेता हूँ और ये जो चीज़ है इसे कॉपी करूँगा और इसके बाद अपना पासवर्ड डालूँगा, ठीक है। तो ये कॉपी किया मैंने और यहाँ पर मैं इसे पेस्ट करूँगा और जैसे ही ये प्रोविज़न हो जाएगा तो मैं इस Linode में SSH कर पाऊँगा। अब हम phpMyAdmin install करने वाले हैं। तो सबसे पहला काम हम करेंगे apt update, उसके बाद हम लोग phpMyAdmin को install करेंगे। आपको दिखाऊंगा सारी चीज़ें कि सब काम कैसे किया जाता है। एक बार ये प्रोविज़न हो जाए बस। तो थोड़ी देर के बाद ये हमारी मशीन प्रोविज़न हो चुकी है। मैं यहाँ पर जल्दी से अपना जो पासवर्ड है वो डालूंगा यस लिखने के बाद, और, और मैंने यहाँ पर पासवर्ड अपना डाल दिया है जैसे कि आप देख सकते हो। और अब यहाँ पर मैं इस मशीन के अंदर आ चुका हूँ। बाय the way guys, मैं यहाँ पर सबसे पहले apt update लिखता हूँ। इससे क्या होगा कि हमारा जो पैकेज इंडेक्स है वो अपडेट हो जाएगी। मैंने सारे कमांड जो कि मैं इंस्टॉल करने वाला हूँ, अ, मैंने यहाँ पर जो है लिखे हुए हैं और मैं सारे ऐड करता जाऊँगा कमांड्स जो जो भी मैं रन करता जाऊँगा। तो यहाँ पर मैं जल्दी से सबसे पहले क्या करूँगा, अपाचे 2 इंस्टॉल करूँगा। अपाचे 2 एक सर्वर होता है जिसको हम यूज़ करने वाले हैं phpMyAdmin सर्व करने के लिए। तो मैं, अ, इस कमांड को पेस्ट करके वाई एंटर मारूंगा और जैसे मैं वाई एंटर मारूंगा ये इंस्टॉल हो जाएगा। वाई एंटर हमें कंफर्मेशन के लिए मारना होता है। वो पूछता है कि क्या आप इंस्टॉल करना चाहते हैं, येस या नो। तो वाई आप करोगे तो येस होता है उसका मतलब। अपाचे हमने यहाँ पर, अ, इंस्टॉल कर लिया है। फिर हम इसको अलाउ कर देंगे UFW से, जो हमारी फायरवॉल है उससे, और इसके बाद हम SQL server install करेंगे जो कि MySQL हमारे लिए इंस्टॉल कर देगा। और ये मुझसे पूछेगा कि आप इंस्टॉल करना चाहते हैं, येस मैं इंस्टॉल करना चाहता हूँ, ठीक है। एंड फाइनली मैं क्या करूँगा, ये करने के बाद एक क्वेरी चलाऊँगा MySQL run करने के बाद। तो इसके बाद जो मैं रन करने वाला हूँ वो है MySQL, ठीक है। तो मैं जल्दी से यहाँ पर, अ, वेट कर रहा हूँ उसके कंप्लीट होने का। और मैंने एक बहुत ही लंबा चौड़ा ब्लॉग नहीं लिखा, क्योंकि लास्ट टाइम मैंने ब्लॉग लिखा था और मैंने आपको ब्लॉग का लिंक दिया था और आप लोगों ने कहा था कि यार ये ब्लॉग बहुत लंबा हो जाता है, सिर्फ कमांड्स दे दो, हम वीडियो फॉलो कर लेंगे। तो इसलिए मैं इस बार कमांड्स देने वाला हूँ आप लोग को सिर्फ, और मैं इसको डिस्क्रिप्शन में डालने वाला हूँ वीडियो के, ताकि आप लोगों के लिए भी आसानी हो। एंड वरना मैं जिस्ट में डाल दूँगा, गिटहब जिस्ट में, ठीक है। और यहाँ पर मैं वेट कर रहा हूँ और आप जैसे कि देख सकते हो ये ऑलमोस्ट डन है। कम ऑन हो गया ये। इसके बाद हम सीक्वल सर्वर इंस्टॉल करेंगे और ये कह रहा है भाई साहब इंस्टॉल है ऑलरेडी। अब यहाँ पर मैं जल्दी से MySQL रन करूँगा, तो MySQL, ठीक है। और यहाँ पर मैं एक कमांड चलाऊँगा, मैं कहूँगा कि भाई जो रूट वाला यूज़र है ना उसको पासवर्ड से आइडेंटिफाई करो, जिससे कि क्या होगा, अब मैं पासवर्ड पासवर्ड यूज़ करके रूट पर से लॉगिन कर सकता हूँ अपने MySQL में। लेकिन आप लोग ऐसा मत करना, रीज़न बताता हूँ, पासवर्ड पासवर्ड सेफ नहीं है बिल्कुल भी। मैं तो ये VPS delete कर दूंगा, जस्ट आसानी के लिए मैं कर रहा हूँ ये सारी चीज़ें। और हम इसके बाद एग्जिट करेंगे। और अब आप यहाँ पर देखो कि जैसे ही मैं ये रन करूँगा कमांड तो PHP और सारे मॉड्यूल्स ही इंस्टॉल हो जाएंगे, लिब अपाचे PHP 2 और ये सारे के सारे जो मॉड्यूल्स हैं, अपाचे 2 मॉड PHP जो कि अपाचे 2 का मॉड होता है PHP के लिए, और फिर PHP MySQL, ये हम इंस्टॉल करेंगे। तो ये इंस्टॉल ऑलमोस्ट हो रहा है। इसके बाद हम phpMyAdmin को इंस्टॉल करेंगे। तो मैं इसको जल्दी से यहाँ पर कॉपी करूँगा कमांड को, वेट कर रहा हूँ ये सबके फिनिश होने का। और ये लेटेस्ट वर्जन PHP का इंस्टॉल कर रहा है 8.1। और ये करने के बाद हम यहाँ पर पेस्ट करेंगे और वाई एंटर में जैसे ही करूँगा, वेट करते हैं इसके कंप्लीट होने का। ये थोड़ा सा टाइम लेने वाला है phpMyAdmin जो है, और मैं इसके कंप्लीट होने का इंतज़ार करता हूँ, थोड़ा ये टाइम लेने वाला है और फिर उसके बाद मैं वापस आऊँगा। अब ये मुझसे पूछ रहा है please choose the web server that should be automatically configured. तो मैं स्पेस दबाऊंगा तो अपाचे 2 सेलेक्ट हो जाएगा। देखो यहाँ पर स्टार आ गया, जैसे मैंने स्पेस दबाया और एंटर दबाऊंगा तो ये ओके हो जाएगा। जस्ट आप लोग को बताना चाहता हूँ कि ये करने से आपका जो अपाचे 2 है वो ऑटोमेटिकली कॉन्फ़िगर हो जाएगा। ये करने के बाद मैं क्या करूँगा कि जैसे ही ये हो जाएगा मैं MySQL ना रन करके ये वाला कमांड इस बार रन करूँगा, क्योंकि ये वाला कमांड रन करने से मैं, और यहाँ पर ये कह रहा है configure database for phpMyAdmin with D B config common, yes. अब ये कह रहा है कि भाई साहब पासवर्ड चुन लीजिए, कंफर्म करवा दीजिए पासवर्ड, लो जी कंफर्म भी करा दिया। अब इसके बाद हम MySQL में लॉगिन करेंगे, अभी सब कुछ जैसे ही चल जाएगा। और ये हो गया। अब मैं यहाँ पर ये रन करूँगा। अभी मुझसे कह रहा है भाई साहब पासवर्ड बताइए। पासवर्ड हमारा पासवर्ड था, सॉरी हमारा पासवर्ड था पासवर्ड, बहुत ही सिंपल सा पासवर्ड मैंने रखा, आप लोग मत रखना इतना सिंपल पासवर्ड, ठीक है। ये हम करने के बाद MySQL में लॉगिन हो चुके हैं। इसके बाद हम MB string नाम का जो मॉड हमने इंस्टॉल किया था उसको इनेबल करेंगे। तो उसको इनेबल करने के लिए मैं सबसे पहले यहाँ पर एग्जिट करूँगा क्योंकि मैं MySQL के अंदर था। इसके बाद मैं ये कमांड रन करूँगा और sudo server apache 2 restart, जो कि अपाचे 2 को sudo service, sorry service server नहीं सर्विस और अपाचे टू जैसे ही रीस्टार्ट हो जाएगा मेरा, वैसे ही मैं क्या करूँगा कि इसको यहाँ पर सबसे पहले ऐड कर देता हूँ आप लोगों के लिए। मैं अपने इस आईपी पे जाऊँगा और slash P H P my admin में जाऊँगा। तो नई टैब में आकर मैं यहाँ पर P H P my admin पे जाऊँगा। अभी मुझसे लॉगिन मांगेगा, तो यूज़र नेम में मैं लिखूँगा रूट और पासवर्ड में मैं अपना पासवर्ड डाल दूंगा। तो मैंने जो पासवर्ड था P A double S W R D वो डाल दिया। और ये मुझसे कह भी रहा है कि भाई साहब ये कैसा पासवर्ड चूज़ किया हुआ है आपने, क्या मजाक चल रही है यहाँ पे। तो यार ये मैंने बस ऐसी सर्वर बनाया हुआ है, आप लोग एक अच्छा पासवर्ड चुनना। मैंने क्यों नहीं चुना अच्छा पासवर्ड? बहुत सारे लोगों का कमेंट आया था एक वीडियो में, मैंने बड़ा सिंपल सा पासवर्ड चुना था, क्योंकि यार मेरे लिए ट्यूटोरियल बनाना ईजी हो जाता है। अगर मैं P S S W R D डालूंगा, मशीन तो मैं वैसे भी डिलीट करने वाला हूँ, तो मैं सिंपल ही रख लेता हूँ पासवर्ड अपने लिए, थोड़ा टाइम और एनर्जी बचा लेता हूँ। अब आप देखो इसका इंटरफेस काफ़ी बढ़िया है। मुझे सबसे अच्छी बात इसकी ये लगती है कि आप लोग यहाँ पर डेटाबेसेस में जाकर सारे डेटाबेसेस देख सकते हैं। एक नया डेटाबेस बनाने के लिए मान लो मैं हैरी नाम से एक डेटाबेस बनाना चाहता हूँ, क्रिएट कर दूंगा, एक टेबल बना सकता हूँ। मान लो मैं टेबल का नाम रखना चाहता हूँ नेम्स, ठीक है, या फ्रेंड्स और गो। तो पांच कॉलम वाली यहाँ पर टेबल बन गई, सीरियल नंबर, फिर यहाँ पर मान लो मैं लिखता हूँ नेम, फिर मान लो यहाँ पर मैं लिखता हूँ ईमेल, फिर मान लो मैं यहाँ पर लिखता हूँ फ़ोन नंबर, ठीक है। फ़ोन लिखा मैंने, इसको मैं वार कैर चुन लेता हूँ, नेम को टेक्स्ट, ये इंट हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर मैं लेंथ वगैरह इसकी दे सकता हूँ कि भाई तेईस कैरेक्टर्स का ये हो, तेईस कैरेक्टर्स का ईमेल हो, और ये सब करने के बाद आप यहाँ पर सेव कर सकते हो और ये बन गया यहाँ पर, ठीक है। आप प्राइमरी की भी बना सकते हो सीरियल नंबर को, तो मैं यहाँ पर चेंज करके इसको ऑटो इंक्रीमेंट कर सकता हूँ और प्राइमरी की बना सकता हूँ। तो मैंने ऑटो इंक्रीमेंट किया इसको, तो ये यहाँ पर ऑटोमेटिकली इंक्रीमेंट होता जाएगा, होता जाएगा, होता जाएगा, ठीक है। और अगर मैं यहाँ पर इसका नाम चेंज करना चाहता हूँ वो भी कर सकता हूँ। तो मैं ब्राउज पे क्लिक करूँगा तो सेलेक्ट स्टार फ्रॉम फ्रेंड्स, ये सीक्वल क्वेरी चली। मैं अगर इंसर्ट करना चाहता हूँ डेटा तो यहाँ से कर सकता हूँ। मान लो मैंने यहाँ पर वन लिखा, यहाँ पर मैंने लिखा मान लो रोहन, और मैंने ईमेल लिखा Rohan Das at Gmail dot com, ठीक है। और फ़ोन नंबर मैं डालता हूँ, ये फ़ोन नंबर है रोहन का one two three four five six seven eight nine zero, उसे कॉल मत करना प्लीज़, डिस्टर्ब हो जाएगा वो, ठीक है। लेकिन ये नंबर है उसका व्हाट्सएप का। मैं गो पर क्लिक करूँगा और जैसे ही गो पर क्लिक करूँगा ये क्वेरी चलाई हमारे सीक्वल सर्वर ने, ठीक है। ये नंबर एक्सपोज हो चुका है दोस्तों, लेकिन कोई बात नहीं, हम यहाँ पर ब्राउज़ पर क्लिक करेंगे और ब्राउज़ पर जैसे ही क्लिक करेंगे आप देख सकते हो कि यहाँ पर ये नंबर आ गया। इसके बाद मैं यहाँ पर इंसर्ट पर क्लिक करूँगा और यहाँ पर मैं नेम में लिख देता हूँ मान लो दिव्या, ठीक है। मैंने दिव्या लिखा, email Divya at the rate of Divya mail dot com, ये दिव्या का ईमेल है और दिव्या का फ़ोन नंबर मैं लिख रहा हूँ यहाँ पर। आप लोग प्लीज़ इसका कुछ मिसयूज़ मत करना नंबर का। मैं यहाँ पर डाल रहा हूँ नंबर, ये नंबर है two three eight nine zero eight nine zero eight nine zero, ये नंबर है दिव्या का। गो कर देता हूँ और ये यहाँ पर, ओह मैंने गलती कर दी, ज़ीरो नहीं है नंबर में, हाँ भूल गया था मैं भी, एक्चुअली कह रहा है कि भाई इतना बड़ा नंबर मत डालो, ये क्या मजाक चल रहा है। तो मैंने ये नंबर डाल दिया, अभी चेंज करवा दिया मैंने दिव्या का नंबर। तो आप देख सकते हो यहाँ पर कि ये क्वेरी चली और यहाँ पर जो डेटा है वो पहुँच चुका है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि रोहन का नंबर, दिव्या का नंबर आ गया। मैं इस डेटा को एक्सपोर्ट कर सकता हूँ सारी रोज़ को ऑब्वियसली सेलेक्ट करके, और यहाँ पर चेक ऑल का ऑप्शन भी होता है। तो अगर आपके पास बहुत सारी रोज़ हैं तो आप एक्सपोर्ट कर सकते हो डेटा को, और यहाँ पर आप गो पर जैसे क्लिक करोगे तो ये एज सीक्वल एक्सपोर्ट हो जाएगी। अगर आप चाहते हो एज सी एस वी एक्सपोर्ट करना तो आप यहाँ पर सी एस वी चुन सकते हो, ठीक है। गो यहाँ पर कर दिया मैंने और आप यहाँ देख सकते हो friends dot C S V खुल जाएगी, ठीक है। तो मैं वेट कर रहा हूँ सी एस वी खुलने का। आप देख सकते हो, आप चाहो तो इसको एक्सेल से भी खोल सकते हो। मैंने फॉर सम रीज़न दूसरी एप्लीकेशन यूज़ करता हूँ मैं सी एस वी व्यू करने के लिए, थोड़ा जल्दी खुल जाती है, डेटा व्यू करने में ईजी होता है मुझे, कुल मिला के बात यह है। और यहाँ पर आप देख सकते हो कि सीक्वल क्वेरी क्या चली इंसर्ट करने के लिए, एक्सपोर्ट करने के लिए, और ये सारी चीज़ें आप देख सकते हो कि आ, किस तरह से काम कर रही हैं। क्वेरी वगैरह आप लोग यहाँ पर आराम से देख सकते हो। कंसोल भी एक्सेस कर सकते हो आप लोग चाहो तो यहाँ पर सीक्वल क्वेरीज वगैरह चला सकते हो। तो ये एक बहुत अच्छी बात होती है। और उसी के साथ साथ यहाँ पर आप एक नए यूज़र बना सकते हो P H P my admin के लिए। फिर इसके बाद आप यहाँ पर पूरा खाली कर सकते हो, जितना भी आपका डेटा है उसको ड्रॉप कर सकते हो डेटाबेस को, या डिलीट कर सकते हो, टेबल को ट्रंकेट कर सकते हो। ट्रंकेट मतलब आपकी टेबल एम्प्टी हो जाएगी और अगर आप ड्रॉप करोगे तो डिलीट ही हो जाएगी टेबल। तो ट्रंकेट करूँगा तो सारा डेटा उड़ जाएगा उसमें से। आप देखो अभी मैं ब्राउज पे जाऊँगा तो ये उड़ चुका है सारा डेटा। तो कुल मिलाकर P H P my admin एक बहुत अच्छा इंटरफेस है, काफ़ी बढ़िया यूज़र इंटरफेस प्रोवाइड करता है। सीक्वल यूज़ करके आपका डेटा यहाँ पर दिखता रहता है कि भाई कौन सा यूज़र है, किसने क्या किया, ये सब चीज़ें आपके सामने होती हैं। और MySQL अपने आप में काफ़ी बढ़िया डेटाबेस भी है। अब इसके अंदर बहुत सारे फीचर्स हैं जो कि आप लोग खुद से एक्सप्लोर कर सकते हो, जैसे कि आप लोग यहाँ पर सर्च कर सकते हो, यहाँ पर एक एग्जांपल देकर। इसकी मुझे सबसे अच्छी बात ये लगती है कि आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हो नॉट लाइक, और ये सारे ऑपरेटर्स जो हैं इसमें दिए हुए हैं, not between, between, in, not in, ये सब आप दे सकते हो। और फाइनली आप जैसे ही गो करोगे ये क्वेरी आप लोगों को जनरेट करके देगा कि कौन सी क्वेरी इसने रन करी है, आप देख पाओगे। तो कौन सी क्वेरी रन करी है आप यहाँ से भी देख सकते हो। लेकिन जब आप यहाँ पर एक अच्छे से क्राइटेरिया बनाकर फिल्टर्स वगैरह लगाओगे तो आपको एक अच्छी क्वेरी ये देगा। आप यहाँ पर इंपोर्ट कर सकते हो, एक्सपोर्ट कर सकते हो, बहुत सारे ऑपरेशन हैं जो कि कर सकते हो। तो इसको आप लोग एक्सप्लोर करें खुद से, कैसा लगा आप लोगों को ये और क्या आप लोग इसको यूज़ करेंगे इन फ्यूचर, मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.